नमस्का किसान भाईयो मंडी भाव इंदोर यूटीब चल पर आपका फुर्पस्वागत है मैं गोपाल सिंग चुहान आत दिनांग दो मई 2024 हमें इंदोर चोईतराम मंडी में किसमें यो आवक की बात कर ले तो आवक हम मानिए पचास से बावन हजार कट्टों के लगभग की आवक इंदोर चोईतराम मंडी में हमें देखने को मिली है किसकते हैं इसमें थोड़ चीब आवक के देशी प्याज के भी आवक बड़ी हुई अब नजर आ रही है फिलाल की जो कंडिशन है इसा निए कि बहुत ज्यादा आवक महरास्ट के प्याज की है पर अब देशी प्याज निकलना स्टार्ट हो गया है तो उसकी आवक अभी अब बड़ना किसान भईयो चालू हो गई है देशी प्याज की आवक जो आरी किसान भईयो उसमें मेरा आपसे एक छोटा सुजाव यही रहेगा थोड़ी सी छटनी अच्छी करके लाईए जो माल अभी कह सकते नमी तो आईगी आईगी प्याज में पर उसकी जो पत्तिया ड़ंढा है वही सापनी आरी तो उसमें आपको भाव कटेगा तो यही चीज हमें महराश्य के प्याज की होती यह आज जवाब बोती है मशा हमारे इंपर होना है हमारे है आपको अच्छा माल या कि अच्छा भाव देखने को मिलेगा आज इसान भाईयों बजार की बात कर लें तो बजार आप मानिये लगभग मानिये कल वाला ही बजार है देखिए मैंने आपको रेट इसमें पांच उर्पे से लगाकर सोला साड़े सोला रुपे तक कर रेट बताए है तो इस चीज़ का विश्यान रखेगा तो इसा नहीं है कि इन रेटों में आपके प्यास ही गिंति कहीं ना होगी 95 परसेंट यही माल इसी अंदर विकरा है तो आपके लॉट की भी इसमें जरूर कहीं न कहीं उस तरह का प्याज आपको नजर आईगा देखिए एक एवरेज बजार के सकते हैं नो से बारा तेरा रूपय का बजार बना हुआ है और जो प्याज 14 रूपे से उपर जा रहा ह कह सकते हैं 15 रूपे से प्याज जो ऊपर जा रहा है तो लग भग स्टोग में प्याज जा रहा है य जो बड़ी कंपनीय है जो रिलाइंस रिटेल हो गया बजssen अब लग भग प्याज जा रहा उसमें 14 पंदर रूपे से जो ऊपर प्याज बिकरा उसी कंडिशन वही भी बाकी एवरेज दस बारा तेरा रूपे से लागा अब 14 रूपे आखरी एवरेज जब मान सकते हैं यही माल लगभग बिखते हुए अभी इंदो और मंडी में नजर आ रहा है तो चलिए देख रहते हैं आज के प्याच के भाव क्वालेटी के साथ यहां देखें प्याच ऐब 14 रूपे विंतल बका है 12 रूपे प्रतिकी लोग इसाब से लेख यहां गोल्टी क्वालेटी का माल है गोलता और गोल्टी देखें एक के सकते हैं चीन डेखने को इसमें बिल रही है का अब 155 रूपे पिंटल बिका है आज च्छें आप क्वालेटी किसान भाईयों आप सिख विनम्र निवेदन है आप चेनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब जरू कर लिजेगा एक लाक में मात्र सब्सक्राइबर घट रहें तो मेरी गुजारी से आप सब्सक्राइब जल्ली कर लिजेगा इतना बटा कोई साइज नहीं इसमें मीडियम और गोल्टा है पर कॉलेटी बहुत बढ़िया है इसमें कलर पत्ती भी अच्छी देखने को मिल रही है देखिया आप कॉलेटी अब 1615 रुपे अब देख सकते कॉलेटी यहां देखिये प्याच्छ कॉलेटी जो कि आज 1550 रुपे पिंटल विका है 15 रुपे 50 पैसे प्रतिकिलों के साब से देखिया आप साइज के बाद कल ले तो बढ़िया साइज देखने को मिल रही है अच्छी देखने को मिल रही ह आपको तो ब्राउन बूला कर आपको इसमें देखने को मिलेगा है मिलेगा प्याच्छ कॉलेटी जो किया 900 रुपे प्रतिकिलों कि साब से देखिया साइज की बाद कल ले तो गोल्टा है इसमें पर के सकते नमी ज्यादा है प्याज में बिल्कुल ताजा निकला हुआ प्याज है थोड़ेशी इसमें किसकते हैं जो फिनिशिंग होने थी प्याज में तो छटाई होने थी वो हुई नहीं है देखिया इस तरह की कॉलेटी इसमें देखने को मिल रही है कि नो सो रुपे किंदल विकार आज यहां देखिए प्याच कॉलेटी जो किया पांच रुपे प्रतिकिलों के इसाब से देखिया अब साइस की बात करें ठीक ठाके पर इसमें किया सकते बेड़े वाला माल आपको लगभग बेड़े वाला माल लज़र आएगा देखिया कि पत्ती भी कमजोर है हलका ही माल है हलकी कॉलेटी है आप देख सकते कॉलेटी 500 रुपे प्रतिकिलों के इसाब से साइस ठीक ठाके बढ़के सकते इसमें कलर पत्ती आपको दोनों ही हलकी या कमजोर देखरी को मिलेगे देखिया इस तरक की कॉलेटी इसमें आपको देखने को मिलेगी देखिया फुल साइज कमाल भी है मीडियम गोल्टा भी आपको देखने को मिलेगा ही मिलेगा देखिया तेरा सो पच्चीस रुपे पिंटल भी काया आज आप देख सकते कॉलेटी यहां देखिये पत्चीस रुपे किंटल साइच की बाद कल ले तो इसमें गोल्टा गोल्टी है पर के सकते थोड़ा बहुत माल इसमें आपको दागी और पत्ती कमजोर इसमें आपको देखने को मिल जाएगी देखिया आपको लेटी एक हुचार पत्चीस रुपे किंटल विका है आज यहां देखे प्याच का लेटी जो किया ग्यारा स्थो पच्चिस रुपे किंटल विकी है ग्यारा रुपे पच्चिस पेसे प्रतिकेलों के साफ से साइज अच्छी इसमें बाकि के सकते नभे पर्षेंड माल में पत्ती है यही इसमें कमजोर तससलों आज देखें आपको लेकिए पत्ती आपको इसमें कमजोर देखने को मिलेगी आप देख सकते क्कु such आज यहां देखें प्याच क्कुन है प्याच क्कुलिटी जो कि railroad 155त रुपे क किंटल के लिकी है प्रति किलो के साब से साइज की बाद कर लें तो इसमें के सकते हैं फुल साइज का माल भी है तो मीडियम और इस तरह का गोल्टा थोड़ा वो देखने को मिला है तो इसमें देखने को मिल जाएगे कि साइज वगेरा ठिक थाके अच्छी साइज है किसकते इस टौक लाएक माल इसमें देखने को मिला है आप देख सकते क्वालिटी यहां देखिए प्याच्छी क्वालिटी जो किया चौदा सो रुपे किंडल भी किए चौदा रुपे प्रतिकेलों के हिसाब से देखिए माल निकला हुआ है थोड़ी बहुत नमी भी देखने को हमें इसमें मिल रही है देखिया प्याच्छी क्वालिटी जो कि आज पंदरा सो रुपे प्रतिकेलों के हिसाब से देखिए साइज की बात करेंगे तो इसमें एक जैसा माल नजर आएगा कोई बहुत ज़्यादा फ ज़्यादा मीडियम माल भी नहीं है एक जैसा आपको साइज से देखने को मिलेगा देखिया प्रतिकेलों के साइज भी काई यहां देखिए प्याच्छी कॉलिटी जो कि आज 1225 रुपे इंटल भी की है 12 रुपे 25 पैसे प्रतिकिलों के इसाफ से देखिया साइज इसमें बहुत बढ़िया है बिलुकुल के सकते फुल साइज का माल है कलर पत्ती भी इसमें अच्छी देखने को मिल रही है कि देखिया कि कॉलिटी आपको इसमें देखने को मिल जाएगी 1625 रुपे कुंटल भीकार आज यहां देखिए प्याच्छी कॉलिटी जो कि आज 1450 रुपे कुंटल भीकार देखिया 1450 पैसे प्रतिकिलों के साब से कि दाई इसमें अच्छी है कि अधर पत्ती भी बढ़िया देखने को मिलिए देखिया इस तरह की बाकि इसमें आप एक चीज देखेंगे थोड़ा बहुत माल आपको बेड़े वाला निज़र आएगा ज्यादा नहीं है थोड़ा बहुती है पर देखिया 1450 रुपे कि यहां देखें प्याच क्वालेटी जो कि आज 1100 रुपे कुंटल भी किए 11 रुपे प्रतिके लोगे इसाब से साइज की बात कर ले तो मिक्स साइज इसमें फुल साइज का माल थोड़ा सका में बाकि मीडियम गोल्टा गोल्टी और कह सकते इसमें पत्ती भी कमजो और ह मिल रहा है मिक्स कलर रहे ब्राउन बूरा गुलाबी देखिया 1100 रुपे कुंटल भीका है याज कि अधि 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 अधि